ब्रिटेन के एक कॉलेश में धर्म और भारत विरोधी टिपणियों के खिलाफ आवाज उठाने पर भारती चात्र से बेदभाव का मामला सामने आया है हरियाना के गुरुग्राम में रहने वाले करण कटारिया लंदन यूनिविर्सिटी में यूनियन इलेक्शन का चुनाव लड़ रहे थे लेकिन हिंदू और भारती होने के चलते उसे अयोग घोशित कर दिया गया करण लंदन स्कूल आफ इकोनॉमिक से लौ की पड़ाई कर रहे हैं भारती चात्र ने अरोप लगाया कि लंदन यूनिविर्सिटी में भारत विरोधी अभियान चलाया जा रहा है इस अमन में करण ने डेमोक्रेसी कमिटी में अपिल की लेकिन उनका पक्ष नहीं सुना गया यहीं नहीं कुछ इस्लामिक स्टूडेंट्स और एक लौबी ने उनका विरोध भी किया करण की उमिद्वारी के खिला वाटसप ग्रूप पर बीते 24 मार्च को अभिहान चलाये गया और उसे हिंदू राष्टवादी होने का आरोप लगा कर चुनाओ से भाहर कर दिया भारत विरोधी बयानों के खिलाब बोलने के आधार पर उसके साथ भेदभाव क्या जाता है बीते 2 अप्रेल को ट्वीटर पर उन्होंने जनरल सेकेटरी पत के लिए लड़ने से अयोग घोशित करने की जानकारी दी करण ने अरोप लगाया था कि उसे भारत के पक्ष में आवाज उठाने और हिंदू फोबिया की वज़े से व्यक्तिगत शातिराना तरीके से टार्गेट किया गया करण ने मांग की है कि कॉलेज इस बारे में सही फैसला ले करण ने खा दोस्तों ने मुझे चुनाव लणने के लिए प्रेदित किया लेकिन कुछ लोग LSESU का नैतरूत करने के लिए मुझ जैसे भारती हिंदू को नहीं पचा पा रहे थे इसी कारण से उन्होंने मेरी छवी खराप की इसी के साथ बने रहे राजदर्मा टीवी के साथ धन्ने बाद